जीदिने मेरे सारे निताओं ने दिल्ली में एक राश्य धख बनाए था उन्होंने कहा हम एक उम्मीद भाव को राश्य धख बना रहें मैं कहा बोलो कि समाज को जो उड़ते पीट मत दिखा देना मैंने एक बात कही थी कि सब कुछ लुटा दूँगा इंगे समाज को पीट समाज पढ़ा दिखा नहीं है समाज नभी नाओ के नहीं कहसे रहा है शलागा कहीं करने कि इस बात को जेलते आ रहे थे विक्मन एक बात कहाना चाहता हूं उद्ली के रैली में आज से पहले कभी तनी बड़ी द्वी एक समाज की और उद्विदृते में नाम दिया था और दिल में जर्द हादिर किराई 10 लाग मुझे की 30 पुराजी का करन बंदन करता हूं जिनोंने मुझे 15 दिन में उठाके और सांसर बना के भेज दिया अपने कौम का मैं इसलिए बंदन करता हूं कि कौम अगर पीछे है तो सब कुछ है अगर कौम नहीं है तो दूसरा भी कोई नहीं भूता यह सब्दा ही है तेकर मैं कहना चाहता हूं कि कई बार जिस बात का आज हम लड़ाई लड़ रहे हैं जैसे मोर जमनाता है तो हमने पैरों के तरफ देख के रोता है आज 11 साल मुझे हो गए और 11 साल का संगार साथ आज कहीं न कहीं माविर जी आप सब को दिखाई देता है संगार साथ बहुत लंबे समय कर रहे हूँ लेकर मैं वह दिन जाज भी नहीं बोलता जिस दिन आप लोगों के 30 मई 2007 को जो वह दिन देखना पढ़ा था मैं बहुत लंबे समय से इस बात को जहलता आया हूँ कि देव महाराज के ने बहुत बड़ी किरपा मेरे पर की हुई है भगवान ने सब कुछ मुझे दिया है सब कुछ दिया है वोई कमी नहीं छोड़ी मैं समंदुर में रहता हूँ जी समझो तरी टोपेशाँ मैं एक दिया है मक्यों के जलता हूं मन सब कुछ दिया है मैं बार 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 इस वास को चेहन करता हारा था जिस दर्द को फोस बस्ता हमने रख्शा ए उसके बाद मेरा दर्द मेरा था और मैं सवाद के दर्द को उस लोग सबा के अंदर में खाली रेजिमेंट नहीं कहीं पोस्वार साब मैंने ये भी कहा था कि मानिय प्रदानमत्री जी आपके सामने एक बात कहाना चाहता हूँ मैं रास्तान साखेले गुजर संसद हूँ और मेरे समाल का दर्द बहतर लोग मेरे सहीद हुए थे आज हमने इस बात का वाज़ा किया था मैं चाहता हूँ कुजों के अरक्षन दिलवा देंगे आप लोग तो फिरी हो अगर जब आमी पार्टी के सांसर होता तीन बास होता है यहां से बहार जाका है क्या अब क्यान साथ साथ आते तरह आप करें हमारे लोग जो किसी बार करने शाब लड़ी लड़ु खाते रहें कि दोस्तों अगर जिकर किया तो सिर्ब मैंने किया है और अगर आदमें के बाद भी उस बाग को रखा और आज में कहना चाहता हूं तो अगर जिकर किया तो पिया है जब लोग सबहा के परने पड़ते जाएंगे जब भी इस लोग सबहा में जहां बैठते ना जैर गुदाओं कबसे कम उसके बारा के सौतने के लिए उपर वाणा मलगूर कना है । और सात्यों हम कही शवार इस बात कहते हैं कि कही न कही हमारे इसयास के पन्ने रह गई जभी हम इसयास के पन्ने को फंगारते हैं तो जो आप लोगों के दर्द है वो नहीं मिल पाता कि मैं फक्र से कहता हूं वहां भी दूजर समान का योग दरना है पुसकर कोई दूर नहीं है आज भी जब भी प्रहमान दिगा एक मंतर कहराता है वहां भी आपकी बेटी आपकी बेहन सेटी को उसकी गायतर देगार साथ हमारी वूर्ट से लगी हुई है इसके बड़ी और हम क्या प्रिक्षा दे सकते हैं अरे सात्यों मैं उसके बात बेर चलूँ आज जहां तक आपने माराज उद्यशिंग की बात कहिए अगर नन्द बाबा को जिकर करूँ तो अपनी बेटी का बलिदान देके इस अही खांदान को हमने चलाया जो किरसंदी को हमने जनम दिया और परनाज भूज दे नहीं पादे हैं इतियास के पन्नों में कहीं हम जए त्योती पादी पड़ते थे हमने खुद ने बढ़ाता पनाज वाज दे इतियास लेकिन आज और सिर्फ पन्ना धाय से मास रह गई पन्नाज दाय को जिकर नहीं आता जितने अपने पेटें को कें द कर दो उसके बाद में आपने जिकर किया कि सदार बल्ला भाही पटेल जब पूरा देश आजाद हुआ था उसने भी आपके काम का वो सदार भाही पटेल था जिसने रातो रात तीन सो साथ रहसतों को तोड़कर भारत का एक जुटकरना उनीका काम सा भारत को सेंबल रूंग किया था इससे बड़ा और क्या परीचे देश आजाद हो गया एक जिकर किया आपने उनीस सो पावन का एक बार उसको जिकर कहीं कहीं निकालना ना मैं भी आप वहां पर रुख कि द्रेश आप मैं आपको खना क्याना चाहता हूँ किस आरखन के बाद मैं किसे का नाम तो मैं लिए लेना जयाता खूप ऐसे खक्टे होए भूवसाई wire पहले शक्स है जो अपने परले जमीन खरीद गए अपने परले जमीन खरीद गए और उतके बाद में वीर गुजत सही समानक आपका बोट पूदी मारे देखा हुगा अन्हें आप बताओ डाउंकन जमीन है अगर कोई साजे खाते की जमीन में भी ना एक दो बाइस जो कि कोट मुदी देखा है ना आज आप मानके चलो सिरो पर सिरत मैं आपको करना चाहता हूँ इक तर तो मेरे राजस्तान के और दो हर्याने पर सहीद हुए थे आज दर्भी को जाता है हमारे कई कोले जोग पड़ती कि बंदिखी पड़ी बच्के गई थे उन्हों लिखके आने वारी पीजी को पता लगता है कि इस कौम में कोई ऐसे ऐसे दूर्वित पड़ा हुई है ताकि इस बात का जिकर करूँ साथी मैं यह भी कहना चाहता हूँ आप सबने जिकर किया अभी राम कि संजी कह रहे थे कि क्या ही रास्ते अभी रहते हैं सांसत की बात कर दूँ मैंने फिर दुबार करूँ कि साड़े चार साल में आप सब आ रहे हो बहुत से लोग किसे दस-पास साल से आ रहे होगे ना देव माना जाते हो ना आम लोग लंबे समय से आ रहे हो अपने जिल पा हथ दरके बता हो इस साड़े चार साल में कोई बदलता हुआ दिखाई दि दिया जब आप आते हो ना आपको हमेशा से एक थोर्य का वंभीश में पड़ता है इतना से आस्ता था आज वो इस्तना कर दिया किया नहीं किया उसके बाद भी मन नहीं भेरा अध्यक मोज़ा कहला लगा बाहर से भी बाइपास नहीं काड़ो अभी कल पर से हम चंदर करा हमा आज के इस कारकरम के अध्यक्स और देवड़ी मुझा से आज तक के लाड़ते में जैक मेरे छोटे भाई राजिदर दिक्रूजर साहब मजपेवराजबान जिस साहब से क्योंकि जब तक संथन नहीं अथ्या होता तब तक भी किसी भी धाम की और किसी त्रस्त के आगे बा पूर महामंत्री आज के जो मंद को संचानन कर रहे हैं बहुत उक्षाहिद द्योज देखाई देरा मानियराम के संजीगे हमारे बीच में जिया प्रजेटर अगे बागोले वाले देवड़न सिवास्वी ती बगलाई पैसी दोलता इनका